छट से हर्वेस्टिंग की गई सच्चियां प्योर और्गैनिक केमिकल फिरी हैं और एक परिवार के लिए काफी है इसलिए छट पे गार्डनिंग करने के लिए सोचना नहीं है कि हम मारे पास बहुत ग्रो बैग हूं बड़े तो ही हम सबजियां लगा पाएं वैसे हम सबजियां जादा तो नहीं लगाते हैं पर मेडिसीन वाले पौधे हम जादा लगाते हैं, जादा उस पे ध्यान देते हैं, कि मेडिसीन वाले पौधे, हमारी एक पौधों का कितना गूण है, एक पौधे से हम अनेकों प्रकार की दिख्तों को दूर कर देते हैं, जिसे गिलोए है या हरसिंगार के पौधे हैं या मीठी नीम के तुलसी ये सब और उसके साथ साथ अगर सबजियां भी कुछ लगा देते हैं तो हम लोगों को केमिकल फिरी सबजियां भी मिल जाती हैं और देखिए कोई कम नहीं है और ये नहीं कि ये पहली बार हम हर्विष्ट कर रहे हैं बैगन ये दूसरी बार है वीडियो नहीं डाल पाए थे पर ये दूसरी बार इतना बैगन हमको मिल रहा है अभी लगे हुए हैं काफी बैगन इसमें और जितनी जरूरत है उतना तोड़ रहे हैं और सेम आप लोग देखी रहे हैं बस ये धियां रखना है कि एक दो पाउधे नहीं अगर हम छट पे लगा रहे हैं तो कम से कम चार से छे पाउधें तो होने ही चाहिए तब जाके एक परिवार के लिए कुछ सबजिया निकल पाएंगी और टामाटर तो हम बार हो मास लगा सकते हैं बैगन इक बार लगाएंगे कई बार हर्विष्ट करने को मिलेगा और हमारे घर में ही ऐसी ऐसी चीजें हैं जो हमारे विष्ट मैटेरियल हैं उसी से हम विटामिन्स या खाद हम बनाके और डालें एक पैसे कभी खर्च नहीं और पर्याप्त मिलेगा अगर हम लोग थोड़ा सा ध्यान दे थोड़ा सा क्यार करें तो कोई जरूरी नहीं है कि बस हमारे पास ग्रूब बैग हों और खर्च कर पाएं न कर पाएं तो न लगाएं नहीं